मेरे प्यारे नौजवान साथियों, 15 अगस्त को लाल किले से मैंने स्टार्टअप इंडिया, स्टैंड अप इंडिया उसके संबंध में एक प्राथमिक चर्चा की थी। उसके बाद सरकार के सभी विभागों में इस बात चल पड़ी, क्या भारत स्टार्टअप Capital बन सकता है? क्या हमारे राज्यों के बीच नौजवानों के लिए एक उत्तम अवसर के रूप में नए-नए स्टार्टअप, अनेकविध स्टार्टअप, नए-नए इनोवेशन, चाहे मैन्युफैक्चरिंग में हो, चाहे सर्विस सेक्टर में हो, चाहे एग्रीकल्चर में हो, हर चीज में नयापन, नया तरीका, नई सोच। दुनिया इनोवेशन के बिना आगे बढ़ती ही नहीं है। स्टार्टअप इंडिया, स्टैंड अप इंडिया युवा पीढ़ी के लिए एक बहुत बड़ा अवसर लेके आई है। मेरे नौजवान साथियों, 16 जनवरी को भारत सरकार स्टार्टअप इंडिया, स्टैंड अप इंडिया उसका पूरा एक्शन प्लान लॉन्च करने वाली है। कैसे होगा, क्या होगा, क्यों होगा, एक खाका आपके सामने प्रस्तुत किया जाएगा। और इस कार्यक्रम में देश भर की IIT, IIM, central universities, NITs, जहांजहां युवा पीढ़ी है, उन सबको लाइव कनेक्टिविटी के द्वारा इस कार्यक्रम में जोड़ा जाएगा। स्टार्टअप के संबंध में हमारे यहाँ एक सोच बंधी बंधाई बन गई है, जैसे डिजिटल वर्ल्ड हो या IT profession हो, ये स्टार्टअप उन्हीं के लिए जी नहीं, हमें तो उसको भारत की आवश्यकताओं के अनुसार बदलाव लाना है। गरीब व्यक्ति कहीं मजदूरी करता है, उसको शारीरिक श्रम पड़ता है, लेकिन नौजवान इनोवेशन के द्वारा एक ऐसी चीज बना दे कि गरीब को मजदूरी में थोड़ी सुविधा हो जाए। मैं इसको भी स्टार्टअप मानता हूं। मैं बैंक को कहूंगा कि ऐसे नौजवान को मदद करो, मैं उसको भी कहूंगा कि तुम हिम्मत से आगे बढ़ो, मार्केट मिल जाएगा। उसी प्रकार से क्या हमारे युवा पीढ़ी की बुद्धि संपदा कुछ ही शहरों में सीमित है क्या? ये सोच गलत है। हिंदुस्तान के हर कोने में नौजवानों के पास प्रतिभा है, उन्हें अवसर चाहिए। ये स्टार्टअप इंडिया, स्टैंड अप इंडिया कुछ शहरों में सीमित नहीं रहना चाहिए, हिंदुस्तान के हर कोने में फैलना चाहिए। और इसे मैं राज्य सरकारों से भी आग्रह कर रहा हूं, इस बात को हम आगे बढ़ाएं। 16 जनवरी को मैं जरूर आप सबसे रूबरू होकर के विस्तार से इस विषय में बातचीत करूंगा और हर हमेश आपके सुझावों का स्वागत रहेगा। प्यारे नौजवान साथियों, 12 जनवरी Swami Vivekananda जी की जन्म जयंती है। मेरे जैसे इस देश के कोटि-कोटि लोग हैं जिनको Swami Vivekananda जी से प्रेरणा मिलती रही है। 1995 से 12 जनवरी Swami Vivekananda जयंती को एक National Youth Festival के रूप में मनाया जाता है। इस वर्ष यह 12 जनवरी से 16 जनवरी तक छत्तीसगढ़ के रायपुर में होने वाला है। और मुझे जानकारी मिली कि इस बार की उनकी जो थीम है, क्योंकि उनका ये इवेंट थीम बेस्ड होता है, थीम बहुत बढ़िया है, Indian youth of development, skill and harmony. मुझे बताया गया कि सभी राज्यों से, हिंदुस्तान के कोनेकोने से दस हजार से ज्यादा युवा इकट्ठे होने वाले हैं। एक लघु भारत का दृश्य वहाँ पैदा होने वाला है, युवा भारत का दृश्य पैदा होने वाला है। एक प्रकार से सपनों की बाढ़ नजर आने वाली है, संकल्प का एहसास होने वाला है। इस यूथ फेस्टिवल के संबंध में क्या आप मुझे अपने सुझाव दे सकते हैं? मैं खास करके युवा दोस्तों से आग्रह करता हूँ कि मेरी जो Narendra Modi ऐप है, उस पर आप डायरेक्ट।